ओम शांति। 18 जून 2022 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, नारायण बनने के लायक बनना है तो पांच विकारों रूपी भूतों को अपने जीवन से निकाल देना है और स्वराज्य का तिलक स्वयं को देना है। इसके लिए आज हम सेल्फ रिफ्लेक्शन करेंगे, ज्ञान के दर्पण में देखेंगे मैं स्वराज्य अधिकारी स्थिति में कहाँ तक रहती हूँ और मैं नष्टो मोहा मन मना भव स्थिति में कहाँ तक रहती हूँ। संपूर्ण पवित्रता के लिए हम भविष्य के राज्य को स्मृति में रखेंगे, एक धर्म, एक राज्य, एक मत और सत्यता। तो नारायण में ये विशेषताएं होती है, ये विशेषताएं मैंने कहाँ तक धारण की है। इसके लिए आज हम पुरुषार्थ करेंगे। भविष्य में नारायण पद प्राप्त करना है तो अभी स्वराज्य का तिलक देना है। स्व अर्थात आत्मा, राज्य अर्थात मन, बुद्धि, संस्कार, कर्म इंद्रियों का मालिक बनना। स्व का मालिक बनकर जब हम हर कर्म करेंगे तो इसे बोलेंगे स्वराज्य अधिकारी। तो ये अपनी चेकिंग करनी है, क्योंकि सतयुग में हर आत्मा आत्माभिमानी होती है। तो इसी तरह अभी हमें स्वराज्य अधिकारी बनना है। और जो सतयुग का नारायण होता है, वहाँ का जो राज्य चलता है वो सत्यता और पवित्रता के आधार पर चलता है। तो ये सत्यता और पवित्रता की धारणा मैंने कहाँ तक की है। पवित्रता के लिए बाबा ने श्रीमत दी है, गृहस्थ व्यवहार में रहकर पवित्र बनो, अर्थात काम महाशत्रु को जीतो। और सत्यता के लिए बोला दृष्टि, वृत्ति और अपने कर्म में सत्यता को लाना है। सत्यता को लाने से हमारी रियल और रॉयल चैन और चैन और नैन हो जाएंगे, अर्थात अंदर बाहर जब हम एक हो जाएंगे तो रियलिटी और रॉयल्टी जीवन में आएगी। तो ये श्रेष्ठता ही सतयुग में हमारे जो राज्य का आधार होगा। उसके बाद मन मना भव स्थिति। मन मना भव स्थिति अर्थात आत्माभिमानी होकर परमात्मा को जानकर जब उसे याद करेंगे तो वर्षे के अधिकारी बनेंगे।
आत्म अभिमानी होने के लिए विधि बताई, देह देह के सब धर्मों को भूल अपने को आत्मा समझ अशरीरी बनो और मुझ विदेही को याद करो। जब ऐसी हम एक अपने आप को आत्मा समझेंगे, जो देह का धर्म है, जैसे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, उससे मुक्त होकर आत्मा के स्वधर्म में शांति में टिकेंगे। और देह का जो संबंध है देहधारियों के साथ है और देही का संबंध परमात्मा के साथ है, अर्थात निराकार बनकर निराकार को याद करने से हमारी आत्मा शुद्ध बनेगी और संस्कारों में दिव्यता आ जाएगी। इसी तरह लक्ष्य को आज हम याद रखेंगे, मैं आत्मा अपनी तकदीर बना रही हूँ बाबा को याद करके। तो भविष्य लक्ष्य से भी हमारी आत्मा निरोगी बनती जाएगी स्मृति से, और पांच भूत भी निकल जाएंगे। और हमारे आज बाबा ने जो डायरेक्शन दी उसको भी हम ध्यान में रखेंगे। ओम शांति।